नमस्कार गाइस, आप सभी को स्वागत करता हूं प्रेमेश होम प्लान पर और आप सभी देख रहे हैं प्रेमेश होम प्लान। दोस्तों और आपके साथ मैं हूं आपका चहेता प्रेम। तो दोस्तों आप सभी देख रहे हैं ये बेहतरीन सा मॉडल। आज इस वीडियो के अंदर हम इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वह है सत्ताईस फीट बाई इकतीस फीट के अंदर। जी हाँ दोस्तों, 27 बाई 31 फीट के अंदर ये बेहतरीन सा एक प्लान आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से मेरा गुजारिश है कि आप हमारे चैनल तक पहुंचे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आगे की ओर और बेहतरीन से घर के नक्शे और प्लान रिलेटेड वीडियो हम इसी चैनल पर लाने वाले हो सके वो आपका ड्रीम house plan भी हो सके, तो सब्सक्राइब करके साथ जरूर दीजिएगा दोस्तों। और आज का जो हमारा प्लान है वे आप रेंट पर्पस के लिए भी कर पाएंगे और ये हमने हमारे सब्सक्राइबर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से किया हुआ है कि उनको एक सत्ताईस बाई इकतीस फीट के अंदर एक चार भाई के लिए नक्शा चाहिए, onebhk चार भाई के लिए टू स्टोरी हाउस का प्लान चाहिए, तो उसी के हिसाब से हमने तैयार किया हुआ है। और आप चाहे तो इस घर का इस मॉडल पर तैयार करके रेंट पर्पस पर भी रेंट पर भी दे पाएंगे। तो कैसा है इसका one B H K set, one B H K model, चलिए डिस्कस शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको मैं ले चलता हूँ ग्राउंड फ्लोर की ओर। ग्राउंड फ्लोर में आप देख लीजिए, बाहरी साइड का व्यू आप देख लीजिए, एलिवेशन देख लीजिए, काफी सिंपल सा एलिवेशन है और काफी बढ़िया एलिवेशन हमने इसका तैयार किया हुआ है। और साइड का व्यू आप देख लीजिए, वेंटिलेशन के लिए हमने विंडो भी दिया हुआ है क्योंकि ये जो प्लॉट था चारों साइड से ओपन प्लॉट था। तो सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर पर आप देख लीजिए, हमने दोनों साइड पर जो वरंडा लिया हुआ है, लेकिन वरंडा में घर में एंट्री करने के लिए जो स्टेप हमने बाहरी साइड से दिया हुआ है वो हमारे प्लॉट से हमने थोड़ा बाहर की ओर लिया हुआ है, क्योंकि बाहर उनका बहुत ही स्पेस था, तो उसी के कारण स्टेप हमने बाहरी साइड से दिया हुआ है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको फ्रंट साइड की और दोनों साइड पर वरंडा दिखने को मिलेगा दोस्तों। वरंडा का जो साइज आने वाला है दस बाई छह फीट के अंदर आएगा ये वरंडा, और आप इस वरंडा से होकर भी अंदर एंट्री कर पाएंगे। वरंडा पर भी हमने एक डुअर दिया हुआ है, यहाँ पर देख लीजिए वरंडा से ही, और वेंटिलेशन के लिए एक विंडो इस साइड की ओर भी वरंडा से ही हमने एक डुअर दिया हुआ है। तो आप यहाँ पर से भी घर के अंदर एंट्री कर पाएंगे, या फिर यहाँ पर जो गेट आपको मिडिल पॉइंट पर दिख रहा होगा इस गेट से भी एंट्री कर पाएंगे। आप कहीं से भी एंट्री करते हैं, यदि आप इस गेट से होकर एंट्री करते हैं तो इस जीने के नीचे से होकर आपको यहाँ पर से होकर इस जगह पे पहुंचेंगे। और यहाँ पर जो जीना आप हमने चढ़ाया हुआ है, और यहाँ पर जो जीना में जाने के लिए जो छोटा सा एक रैंप या गैलरी जो भी आएगा, ये टोटल ये वाला वॉल से लेकर यहाँ फ्रंट वॉल ये वाला वॉल तक है 19 फीट का, सात बाई उन्नीस फीट के अंदर हमने यहाँ पर जीना भी चढ़ाया हुआ है और ऐसे चलने के लिए थोड़ा सा स्पेस भी यहाँ पर दिया हुआ है। और यहीं से आपको उस साइड की ओर एक डोर देखने मतलब देखने को मिलेगा दोस्तों, जिससे एंट्री करके जाएंगे। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, मैं आपको एक साइड का व्यू दिखा देता हूं। सबसे पहले आप यहां पर पहुंचेंगे, ये रहेगा आपका, ये जो आपका किचन और हॉल रूम एक साथ आने वाला है, सिटिंग एरिया भी एक साथ, किचन और सिटिंग एरिया, जिसका साइज हमने लिया हुआ है दस बाई तेरह फीट के अंदर, जिस पर हमने किचन को कुछ इस तरीके से एडजस्ट किया हुआ है। आप देख लीजिए, यहाँ पर मैं आपको जूम आउट करके दिखा देता हूँ। किचन को हमने कुछ इस तरीके से एडजस्ट यहाँ पर किया हुआ है। और किचन और ये जो सिटिंग एरिया है, इसका जो साइज आने वाला है दोस्तों, वह आएगा दस बाई तेरह फीट के अंदर। उसके बाद आपको इसी हॉल या सिटिंग रूम से ही आपको बैक साइड की ओर एक डोर देखने को मिलेगा, यहाँ पर देख लीजिए। तो इससे एंट्री करके जाएंगे तो ये आपका रहेगा एक बेडरूम। बेडरूम का जो साइज आने वाला है वह आएगा आपका दस बाई बारह फीट के अंदर ये बेडरूम का साइज। और इसी बेडरूम के साथ आपको एक डोर यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो ये आपका लेट बाथ रहेगा, जिसका साइज आने वाला है सात बाई छह फीट के अंदर। और उस साइड का व्यू भी कुछ इसी तरह से प्लान जो है वो सेम है, साइज सेम आने वाला है। जो सिटिंग और किचन रूम जो देख पा रहे होंगे, इसका भी साइज आएगा दस बाई तेरह फीट के अंदर। और इसी से होकर आपको एक डोर यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो आप ये बेडरूम में पहुंचेंगे। इस बेडरूम का भी साइज सेम है, दस बाई बारह फीट के अंदर आएगा। उसके बाद आपको इसी बेडरूम से एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके आप जाएंगे तो ये लेट बाथ अटैच में रहेगा, जिसका भी साइज आने वाला है सेवन इंटू सिक्स फीट का। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ग्राउंड फ्लोर। तो ये एक साइड आप एक भाई के लिए और दूसरे साइड आप दूसरे भाई के लिए दे पाएंगे, और वरंडा भी सामने फ्रंट साइड की ओर मिलेगा। उसके बाद आप चाहे तो इसको रेंट पर देना चाहे तो भी कर पाएंगे, हमने उसी के हिसाब से भी तैयार किया हुआ है। तो आपको यहाँ पर से स्टेप दिख रहा होगा, जिससे एंट्री करके ऊपर की ओर जाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, आप यहाँ पर पहुंचेंगे। सबसे पहले आप इस जगह पे पहुंचेंगे, ये आपका छोटा सा एक गैलरी आ जाएगा। और इसी गैलरी से आपको सेम वैसे ही इस साइड को एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो ये आप पहुंचेंगे यहाँ पर। ये रहेगा आपका किचन और जो सिटिंग एरिया, जिसका साइज आने वाला है, या हॉल रूम जिसका साइज आने वाला है दस बाई तेरह फीट के अंदर। और इसी से आपको बैक साइड की ओर एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो बेडरूम रहेगा यहाँ पर। बेडरूम का साइज भी सेम है, वह है दस बाई बारह फीट का। जो ग्राउंड फ्लोर पर था सेम साइज पर भी हमने फर्स्ट फ्लोर पर तैयार किया हुआ है। और इसमें सिर्फ हमने बैल्कनी डिजाइन किया हुआ है, जिस पर जाने के लिए जो सिटिंग और किचन रूम था, किचन के साइड स्लैब के साइड से एक डोर फ्रंट साइड की ओर देखने को मिलेगा। इस साइड का भी सेम डिजाइन है। उससे एंट्री करके बाहर की ओर आएंगे तो ये वाला एंट्री डोर से एंट्री करके आप बाहर की ओर बैल्कनी में पहुंचेंगे। बैल्कनी जो हमने कोई छज्जा नहीं निकाला हुआ है, जो प्लॉट था उसके ऊपर ही हमने बैल्कनी का डिजाइन किया हुआ है दस बाई छह फीट के अंदर। और एलिवेशन कुछ इस तरीके से। और इसका टॉप व्यू आप उसी जीने से होकर ऊपर की ओर जाते हैं तो आप यहाँ पर पहुंचेंगे। इस जगह से होकर आप यहाँ पर टॉप पर आ पाएंगे। तो टॉप का व्यू ये रहने वाला है। तो यही था आज का हमारा सिंपल सा एक प्लान। आप रेंट पर्पस के लिए भी यूज कर पाएंगे या चार भाई के लिए भी यूज कर पाएंगे, वो आपके हिसाब से रहेगा। दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा डिजाइन जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद।